वेलकम है आप सभी का मेरे चैनल पे। अगर चैनल पे न्यू हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो और अगर वीडियो पसंद आएंगी तो लाइक शेयर कर देना और कमेंट करना बिल्कुल भी नहीं भूलना। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं।
नेहा से संबंध था, एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर था। हम लोग जस्ट एक गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड नहीं थे, बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा ऊपर तक थे, मतलब समझ सकते हैं आप।
जब नीतू ने आके एक लाइव की और नीतू ने बताई कि इन लोगों का इस तरह का रिलेशन था, उसका हस्बैंड जो बता रहा था कि इन इस तरह का रिलेशन था, तो फिर इसने ऐसे क्यों बोला था आके अपनी वीडियो में कि नहीं हम लोगों का ऐसा रिलेशन नहीं था, इस तरह की बातें ना करो। नीतू से लोग पूछ रहे हैं कि नेहा प्रेग्नेंट है, तो नीतू बोलती है कि नहीं इस तरह का रिलेशन नहीं था, नेहा प्रेग्नेंट नहीं थी। और जब लोग सच्चाइयाँ लेकर आ रहे हैं, सबको पता चल गया है जो वॉइस अलका ने लीक की थी उसमें बाकायदा प्रेगनेंसी की बात हुई है, लेकिन इन लोगों ने इन सब चीज़ों को, जैसे कि नीतू के हस्बैंड ने क्या बोला था कि पाँच पाँच दिन तक के इन लोग एक ही रूम में बंद रहते थे, घर में फैमिली वाले भाई वगैरह सब होने के बावजूद। तो इसने आके बोला था कि नहीं इस तरह का रिश्ता नहीं था, इतना झूठ मत बोलो, ऐसे कौन बंद करके रखेगा अपनी बेटी को, मतलब इस तरह से इसने डिनाई कर दिया था सचिन ने कि नहीं इस तरह का रिश्ता नहीं था। और जब नेहा ने वीडियो डाली, और वो तो है ही एक नंबर की फ्रॉड और झूठी मक्कार औरत, और वो सारी बातों से मुकर गई, उल्टा उसने इसके ऊपर ब्लेम लगा दी कि इसने उसका यूज़ किया, इसने उसके पैसे खाए, ये किया वो किया, सारे ब्लेम लगा दिए। तो इसको गुस्सा आया, तब जाके इसने लाइव में आके आखिरकार कबूल किया कि सिर्फ और सिर्फ बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड वाला रिश्ता नहीं था, उससे बहुत ज़्यादा आगे वाला रिश्ता था। तो यही बात तो सारे के सारे क्रिएटर हो गए, रिएक्शन वाले हो गए, या जो भी इनके करीबी वो हो गए, वो सब जने जब यही बातें कर रहे हैं तो फिर सचिन का क्या बनता था उसको बचाने का, और अब आके खुद सच बता रहा है, कमाल है इसकी। एक बात मैं आप लोगों को देखो जो फेयर है ना वही बात करूं तो देखो सचिन को उसने लाइव वीडियो बना के क्या बोली कि आपका मेरे से कोई रिश्ता नहीं है, आप अपनी लाइफ में खुश रहो, मैं बीच में नहीं हूँ, मुझे मत बीच में घसीटो, मैं कभी नहीं आऊँगी, तुम लोग साथ में वीडियो बनाओ, तुम लोग खुश रहो, बच्चा प्लान करो, ये करो वो करो, जो भी उसने बोल के गई। इसका मतलब क्या था नेहा का कि मैंने तुम्हारे से सारे रिश्ते ख़त्म की जो कि कभी भी वापस से नहीं जुड़ेंगे, उसके बोलने का मतलब यही था ना। और ये बात है ना सचिन को नहीं हजम हो रही है, सचिन नहीं चाहता है कि उससे रिश्ता ख़त्म हो। जब भी वो ऐसी कोई बात करती है, ऐसी कोई चीज़ अगर उसकी तरफ से आती है ना, तो सचिन को आ जाता है गुस्सा।
या ये पर्सनल में उसको मैसेज करेगा, कुछ करेगा, वो रिप्लाई नहीं देंगी, या उसका भाई रिप्लाई नहीं देगा तो इसको गुस्सा आ जाता है। या सचिन के खिलाफ कोई बोलने आता है, सचिन को आ जाता है गुस्सा और वो उसकी चीज़ें निकालता है। तो जितनी गलती नेहा की है ना, उतनी ही गलती सचिन की भी है। बल्कि नेहा तो अब इससे जान छुड़ाना चाहती है, क्योंकि वो एक धंधे वाले किस्म की औरत है, इसको लूट ली, जितने मज़े लेने थे ले ली। अब उसको ये नहीं पता था ना कि कभी ना कभी कोई ऐसा आशिक भी सर पे घुस जाएगा, इसके सर पे पड़ेगा, जो कि सर फिरा बन के इसको मोहब्बत टूट के करेगा, जो कि सचिन ने किया। वरना इससे पहले भी बहुत आशिक आए और चुपचाप निकल के चले गए, लेकिन सचिन जैसा आशिक ना इसको मुझे लगता है ज़िंदगी में पहली बार सपड़ा है, जो कि इसका पीछा ही नहीं छोड़ रहे। और इसको चाहिए था कि सचिन इसका पीछा छोड़े, जो कि वो छोड़ ही नहीं रहा है। तो सचिन को है ना ये चीज़ हजम नहीं हो रही है कि नेहा उसको क्यों छोड़ रही है, नेहा उसे आ, क्यों रिश्ता वापस से सही नहीं कर रही है। बाकी नेहा को तो देखो सचिन को छोड़ना है, क्योंकि ऐसी औरतें हैं ना टैक्सी की तरह होती है, एक पैसेंजर को उतार दूसरे को बिठा, दूसरे को उतार तीसरे को बिठा, तो उसको तो जान छुड़वानी है भाई सचिन से। जितना मलाई खानी थी वो खा चुकी। बाकी अब करते हैं सचिन की लाइफ में जो जो सचिन ने प्रूफ बताया है इसके ऊपर। नेहा बेशरम घटिया औरत ने आके ये बोली कि मेरा उसके साथ में कुछ भी नहीं था, जितना बताया जा रहा है वो नहीं था, जो दिखाया जा रहा है वो नहीं था। तो जो सचिन ने चैट बताया जिसके अंदर एक दूसरे को जान जान बोल के तुम लोग बातें कर रहे हो, ये सब क्या था? मतलब भाई बहन एक दूसरे को जान जान बोलते हैं। कितनी गंदी गंदी एमसी बीसी ये सब गालियां सचिन को दिए जा रही है, दिए जा रही है, और वो है तो जान सॉरी बात कर लो, छोड़ दो, हो गया ये वो करके उसको मनाए जा रहा है, मनाए जा रहा है। उसे साफ नजर आ रहा है कि तुम लोगों का किस किस तरह का रिश्ता था। दूसरी बात, नीतू के हस्बैंड ने एक और बात बोला कि इन लोग है ना जीजा जी आ गए, जीजा जी आ गए करके खुश होते थे, सोने चांदी का गिफ्ट ले लेके जाता था ये। सोचो कौन सा रिश्ता था और कैसे इसके घर वाले अपना अपना पल्ला झाड़ रहे हैं। भाई बोलता है मुझे नहीं पता, माँ बोलती मुझे नहीं पता, जबकि पता पूरे परिवार को। और इस बात का भी खुलासा हो गया, नीतू के हस्बैंड ने इस बात का खुलासा कर दिया कि जीजा जी आ गए, बेटा आ गया, घर का बेटा आ गया, ऐसे करके उसका स्वागत किया जाता था, उसको कॉल कर करके बुलाया जाता था। तो बात वही है कि सच्चाई कितनी भी छुपाई लेकिन छुपती नहीं है, सामने आती जरूर है। बाकी सचिन ने शुरू की और एंड की कुछ सच्चाइयाँ खोला और उसके बाद में उसने फिर एक वीडियो बनाया, उसके अंदर उसने बोला कि मुझे व्हाट्सएप पे नोटिस आया हुआ है और नोटिस में लिखा हुआ है कि अब तुम कोई भी वॉइस, कोई भी चैट, कोई भी पिक्चर वगैरह कुछ भी प्रूफ नहीं लगाओगे। और मैं दस दिन के लिए आया हुआ था कुछ काम से, तो मुझे पाँच दिन में ही वापस बुला लिया गया है, तो मैं जाऊंगा तो मैं वहाँ पे दिखाऊंगा। मतलब कि सचिन की और नेहा की बात हो गई है, है ना, और बोल भी रहा है कि उल्टा इसने मेरे पे केस कर दी है। तो देखते हैं कौन सा केस हुआ है, क्या होता है आगे, वो तो सब सामने आ ही जाएगा। क्योंकि वो दिन भी सचिन ने वीडियो बनाया और सचिन ने बोला कि मुझे कल बुलाया गया है और फिर सचिन वहाँ से निकल गए। तो उसने नेहा को ज़रूर वो जो अलका मिलवाना चाहती थी नेहा और सचिन को, या तो इन लोगों की मुलाकात हुई है या तो फिर सचिन केस के डर से भागा था, जो कि नोटिस उसको मिल चुका है और अब उसको किसी भी तरह से वापस आना पड़ेगा। तो यहाँ पे सचिन ने जो जो भी प्रूफ दिखाए उसके अंदर बहुत सारी बातें थी, एक दूसरे को गाली गलोच। वो तो सचिन ने तो बाद में गालियाँ दिया, पहले तो इसने बहुत गालियाँ दी। सचिन ने सबसे पहली बात तो ये बताया कि जब इसने सचिन ने उसको बोला कि अगले जन्म में आप मुझे सगी बहन की तरह बन के मिलना, तो उसने बोली नहीं मैं बहन नहीं बनना चाहती हूँ, मैं तेरी बीवी बन के मिलना चाहती हूँ तेरे से अगले जन्म में। सोचो कितनी घटिया औरत है कि सामने से उसको प्रपोज कर रही है, सामने से उसको हरी झंडी दे रही है कि आओ और मेरे साथ में ये सारा कुछ करो और मैं तुम्हें यूज़ करूँ। कितनी घटिया औरत है। बाकी इसने जान छुड़ाने के लिए, सचिन से जान छुड़ाने के लिए एक गेम खेली कि मेरा भाई के साथ में तुम ये करो वो करो, उसको जाके कमेंट करो, उसके लिए कम्युनिटी लगाओ, ये करो वो करो। और जब सचिन ने किया तो वो लड़ने लग गई। बेवजह का बहुत छोटी सी बात थी, बहुत छोटी सी बात उसने लड़ लड़ के इतनी बड़ी कर दी। सचिन ने कम्युनिटी लगाया उसके भाई के लिए, उसके ऊपर से उसने अपने भाई के लिए स्टैंड ली। और मुझे लगता है ना ये सारा कुछ दोनों भाई बहन का प्री प्लान गेम था सचिन से जान छुड़वाने का, क्योंकि उसका काम निकल चुका था सचिन से, ठीक है। तो इसने उससे लड़ी और फिर बात बढ़ते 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 यहाँ तलक आ गई जो आज वाईटी पे इतना गंद फैला हुआ है। और सचिन ने जो लाइव किया, पहली लाइव, उससे पहले तो कोई मैटर नहीं था, कुछ नहीं था। इनका व्हाट्सअप पे जो हुआ, जो सचिन ने सारी चैट बताया, सारा कुछ मैटर ही इनका व्हाट्सअप पे हुआ, जो इसको माँ बहन की वो गालियाँ दी। सचिन को आया गुस्सा क्योंकि उसने बोली कि अब मैं तुझसे कोई हालत में रिश्ता वापस से नहीं बनाऊंगी, तू मेरी ज़िंदगी से चला जा, तू मुझे छोड़ दे और मैं कोई हालत में तेरे पास वापस नहीं आऊँगी। तो इसको आया गुस्सा, इसने लाइव लगाया और इसने बता दिया कि मेरा और उसका अफेयर था, बल्कि अफेयर से कुछ ज़्यादा ही था, लेकिन इसने सिर्फ अफेयर बताया। और उस चीज़ को लेके फिर ये गंदगी थोड़ी थोड़ी करके बढ़ी। और जो नेहा थी तो वो डर के मारे चुप करके बैठी हुई थी कि ये थोड़ी बहुत गंदगी करेगा लेकिन फिर मुझे छोड़ देगा। लेकिन ये थोड़ी सी गंदगी करता था, फिर उसको बोलता था आओ माफ़ी मांगो, सब कुछ सुलह कर लो, सब कुछ शाउट आउट कर लो, ख़त्म कर दो। लेकिन उसको तो जान छुड़ानी है ना।
एक बात देख के इसके वीडियो में जो इसने लाइव किया उसमें इसने जो चैट दिखाया उसमें एक बात देख के बड़ा अजीब लगा, जो इसने खून से भरा कोई कपड़ा वगैरह दिखाया। क्या लगता है आप लोगों को कि किस चीज़ का वो खून से भरा कपड़ा था? अच्छा, लोग ये बातें कर रहे हैं कि खून से भरी पैंटी थी और ये सब, लेकिन नहीं, मेरे ख्याल से वो सचिन की तरफ से सेंड हुआ था उसको व्हाट्सएप पे, तो जाहिर सी बात है उसका तो नहीं होगा। ये ज़रूर आशिकी में जैसे उंगलियां काट लेना, अपने आप के ऊपर ब्लेड फिरा के इस तरह से सब करके एक दूसरे को जो दिखाया जाता है ना, उस तरह का सचिन ने कुछ किया है, तो वही उसने पोंछ के मेरे ख्याल से भेजा है। बाकी ये बात मैं इसके लिए कर रही हूँ कि एक बात के ऊपर आप लोग गौर करो। सचिन ने एक बात बताया कि इसने मेरे लिए एक बार अपनी जान देने की कोशिश की थी। अब उसको क्या बोलते हैं, सू, आप लोग समझ गए ना, ये जो वाइटी वाले हैं ना, इस वर्ड को बोलने की इजाज़त नहीं देते, इसके लिए मैं ये पूरा नहीं बोल रही हूँ। तो ये जो की थी नेहा ने सचिन के लिए अपने आप को ख़त्म करने की कोशिश की थी, और जो लास्ट टाइम पे सचिन एडमिट हुआ था, सचिन ने बताया था कि मैंने अपनी जान देने की कोशिश किया, फिर मैं एडमिट हुआ, फिर मैं आया, इस तरह से। तो सचिन किसके लिए जान देने की कोशिश कर रहा था? मतलब ये जो बोल रहा है ना सचिन कि ये झगड़ा होए तलक के हम लोग का अफेयर था, उसके बाद ख़त्म हो गया, नहीं, सचिन का अभी तलक के भी अफेयर था, बल्कि अभी भी वो उसके प्यार में है, उसकी मोहब्बत में है वो, और उसने नेहा के लिए वो करने की कोशिश किया था, दिखाने की कोशिश किया था। और वो जो कपड़ा उसने रेड कलर का वो जो सेंड किया है ना उसको, या तो उसने मतलब कोई ऐसा दिखाने की कोशिश किया है कि मैं कुछ खा लिया हूँ, मुझे खून की उल्टियाँ हो रही है, ये देखो मेरे कपड़े में खून की उल्टियाँ, ये सब दिखावा करने के लिए ना उसने उसको वो कपड़ा भेजा है ताकि उसका प्यार है ना वो जाग जाए और दोनों जने फिर से मिल जाए, दोनों का शॉर्ट आउट हो जाए। तो वो कपड़े के पीछे मुझे तो यही कहानी नजर आ रही है, बाकी आप लोग बताना। मतलब कि ना कोई उन्नीस था ना कोई बीस था, दोनों जने इक्वल थे। उसने अगर इसके लिए जान देने की कोशिश की थी इसकी मोहब्बत में आके, तो इसने भी वही हरकत किया। मतलब कि नेहा से यहाँ पे, सॉरी नेहा से बोल रही हूँ, मनीषा से यहाँ पे माफिया मांग रहा है। मनीषा को बोल रहा है कि मैं अब तुम्हें दस गुना ज़्यादा खुशियाँ दूंगा, ये करूँगा वो करूँगा। और फिर वहाँ पे जाके जब इसने पहली लाइफ किया था वही दिन इसने मनीषा से माफ़ी मांगा और मनीषा को बोला कि मैं तुम्हें दस गुना ज़्यादा रिफंड में दूंगा, रिटर्न दूंगा जो मैंने तुम्हारे से छीना हूँ, मेरा प्यार मेरी मोहब्बत तुम्हारा जो हक था वो। और फिर गायब हुआ तो इसने फिर से उसको उसके साथ में इस तरह से स्टैंड करके भेजा। अब आप लोग खुद सोचो, डायन वो तो थी ही थी, वो तो डायन थी ही थी, वो तो चाहती ही थी मनीषा घर खराब करना, लेकिन सचिन भी तो चाहता था ना। जिस तरह से चैटे वगैरह ये सब आ, बहुत सारी वॉइसें ये वो सब लीक हुई है, जिसके अंदर ये बोल रहा है कि मैं इसको डिवोर्स दे दूंगा, मैं उसको छोड़ दूंगा, तो और फिर आगे से ये बोलना उसने मेरे ऊपर कुछ कर दी थी, उसने मेरे को पता नहीं क्या कर दी थी। नहीं नहीं, ऐसे नहीं होता है। अगर कि वो तुम्हें अनाज छोड़ के टट्टी खिला रही थी तो तुम भी तो खाने के लिए बहुत बेताब थे ना।
और अभी तलक के भी ये बोल रहा है, अभी ये केस वाली बात को लेके भी इसने वीडियो में क्या बोला है कि दुश्मन भी ऐसा नहीं करते जो तुमने मेरे साथ किया है। अरे भाई वो दुश्मन से कम हो गई है क्या? हाँ, वहाँ पे वो कानी दीदी है वो बोल रही है थोड़ा सी तो लिहाज रख लेते, इतना तो दुश्मन भी नहीं करते। समझ रहे क्या हो तुम लोग, ऑडियंस को पागल समझते हो क्या? अरे भाई तुम लोगों ने एक गंदा रिश्ता रखे, तुम लोगों ने एक औरत का घर खराब करने की, उसकी जिंदगी खराब करने की कोशिश की है, उसके बावजूद दुनिया के सामने सारा कुछ आ जाने के बावजूद तुम लोग एक दूसरे से ये उम्मीद कैसे रख सकते हो कि तुमको लिहाज रखना चाहिए था, तुमको एक दुश्मनी नहीं निभानी चाहिए थी, शॉर्ट आउट कर लेना चाहिए था। भाई ये क्या हो रहा है? और मुझे तो अब है ना नेहा कम और सचिन ज्यादा दीवाना नजर आ रहा है उसका, क्योंकि भाई नेहा जैसी औरतें मैंने बताई ना, ये लोगों को तो एक के बाद दूसरा बकरा चाहिए रहता है, तो उसका तो बकरे का काम हो गया था, वो अब छोड़ना चाहती है, लेकिन सचिन नहीं छोड़ रहा है, सचिन नहीं छोड़ना चाहता है उसको। और देखो जरा पूरी चैट दिखाया है जो इसने, जो भी चीजें दिखाया है, सोचो कि मनीषा के ऊपर क्या बीती होगी। और बोल भी रहा है मैंने इसको इतना प्यार किया था, मेरी जान थी, मैं इसके बिना रह नहीं सकता था। अरे भाई मनीषा का सोचो, इतना प्यार तुम्हें मनीषा को करना चाहिए था, अगर उसको करते ना तो पता नहीं आज लोग तुम्हारी कितनी इज्जत करते, लेकिन क्या मिला तुम्हें मनीषा को धोखा देके? क्या मिला? जिल्लत, बेइज्जती, यही मिला ना। सच में बहुत बुरा लगा ये सारा कुछ देख के, जिस तरह से आ, मतलब ये चाहता था, जब भी बुलाती थी चला जाता था, पैसे लुटाया, ये किया वो किया, ये सब देख के है ना मनीषा के लिए बहुत बुरा लग रहा है। ये दोनों ने तो कर लिए, एक नाजायज रिश्ते को कांड देना था, कांड करके उसको जो भी देना था दे दिए, लेकिन मनीषा का सोचो, उसकी ना कोई गलती, ना कोई उसका लेना ना देना, उसके साथ में इन लोगों ने क्या किए। और फिर बेशरम औरत आके इससे उससे माफी मांग रही है, मनीषा से माफी तलक की नहीं मांग रही है। कितनी घटिया औरत है ये, और इतनी बेशरम है नेहा, इतनी बेशरम है। बोल क्या रही है वो कि उसके जो फियांसे ने इसको बोला कि तुम्हारे साथ जो भी हुआ है तुम जाके अपनी ऑडियंस के साथ में शेयर करो, तो वो सिर्फ इंसानियत के नातिर था, क्योंकि ये धमकी दे रहा था कि मैं कुछ कर लूँगा, मैं अपने आप को कुछ कर दूंगा। तो उसने बोला अरे सटियाई हुई बुढ़िया चालीस साल की, ये सोच कि तेरे फियांसे का नंबर कैसे गया उसके पास। हाँ वो जो टलका है ना, टलका, उसने दिए वो नंबर, समझ आई? टलका ने तो तेरी सही वाली बजाई है घटिया औरत। और उसको सिंपैथी देना था तो जाके बोला कि मेरी फियांसे को जाके तू वाईटी पे गंदा कर।
क्या तुम लोग ड्रामा समझते हो? हाँ, समझ नहीं रहा है कि तू और तेरा फियांसे मिल के जानबूझ के ये सारा कुछ करवाए ताकि रिश्ता खत्म होए, तेरी जान छूटे। इसके लिए तुम लोग दोनों ने मिल के इससे ये सारा कुछ करवाए, उसको जाल में फंसा के, ताकि ये गंदा साबित होए कि इसने तेरे को नंगा किया। और तू इतनी बेचारी, तू चुपचाप थी। अगर कि वो ये सब करके चुप होके बैठ जाता तो फिर ख़त्म हो जाता सारा कुछ, लेकिन वो आशिक आवारा बन गया है तो वो चुप ही नहीं हो रहा है। इसके लिए अब तुझे केस करना पड़ा कि इसको सजा दिलवा के अब मेरी जान छुड़वाऊंगी। लानत है तेरे ऐसी औरतों के ऊपर। आपको मैं ये कानी दीदी का भी एक और सच बता दूं, ये जो अपने हस्बैंड के नाम से इतना जो सिंपैथी लेती रही है, तो ये अपने ससुराल से लड़ के वापस आई थी। इसने क्या बोली थी कि मैं पढ़ाई करने के लिए आई थी, मेरे एग्जाम थे। और प-, बताया क्या गया था, इसका हस्बैंड कैसे मरा, कोरोना से, है ना। जाहिर सी बात है वो टाइम पे कोरोना चल रहे थे, कोरोना था तो ही इसका हस्बैंड मरा ना। और कोरोना में सारा कुछ बंद पड़ा था, सारी पढ़ाइयाँ बंद पड़ी थी, सब कुछ बंद पड़ा था, तो ये एग्जाम किस चीज़ का देने आई थी, सोचने वाली बात है ना। यहाँ तलक के सब कुछ चालू होने के एकदम एंड में कॉलेज चालू हुए थे, तो ये किस चीज़ का एग्जाम देने आई थी और एग्जाम दे के ये बन क्या गई, एमएलए बन गई, एमपी बन गई, कहीं की कुछ बन गई है। हाँ, क्या नतीजा निकला उस एग्जाम का? इसको बोलो कि तूने एग्जाम दी ना, तो वो एग्जाम का रिजल्ट भी तो आया होगा, वो रिजल्ट ही दिखा दे अपनी ऑडियंस को, क्योंकि ये कोई एग्जाम देने नहीं आई थी, ये अपने ससुराल वालों से, अपने हस्बैंड से लड़ के ये मायके आके बैठी थी। और जब ससुराल वाले ने कॉल किए कि तेरे हस्बैंड की हालत इतनी खराब है, तो इसने बोली मरता है ना तो मर जाए, मुझे कॉल मत करना अगर वो मर जाएगा तो। इसने ये बोली थी। और जब वो सच में मर गया ना, तो ये घटिया औरत वहां पे जाके एक्टिंग कर रही थी, ड्रामे कर रही थी। और इसके ससुराल वालों ने ऐसे ही नहीं बोले थे कि अब तू क्यों आई है, क्योंकि उन लोग इसको बुला बुला के मर गए थे कि वो मर जाएगा, तू आ जा आ जा, लेकिन ये नहीं गई। तो फिर उन लोगों ने उसकी मैयत पे इसको जलील करने की कोशिश की है, जो कि ये तो इतनी डायन औरत है कि उल्टा उन लोगों के ऊपर ही ब्लेम लगा दी, उन लोगों को जलील करवा दी। और आज भी इसके ससुराल में इसके रूम में ताला लगा हुआ है। इसने इतना अपना रोब वहां पे लगा के रखी है, जमा के रखी है कि इसके घर पे ताला लगा हुआ है, ये किसी को भी लेने नहीं देती है। बोलती है मेरा हक है, मेरे हस्बैंड का था। सोचो ऐसी औरत के साथ में कोई फ्रॉड कर सकता है? ये खुद इतनी बड़ी फ्रॉडन औरत है, इसके साथ में कौन फ्रॉड करेगा? तो बस ऐसी औरतों को सचिन जैसे आदमी मिलते हैं। सचिन की हालत देखिए, एक जो वीडियो है इन लोगों की खूब वायरल हुई है, सचिन इसके कान में कुछ बोल रहा है, तो वो वीडियो का भी सच क्या है, कान में क्या बोल रहा था सचिन ने वो दिन बताया था ना कि मैंने इसके कान में बोला था कि दो लाख से कम तुम्हारी हर मंथ में इनकम नहीं आएंगी, ये मेरा वादा है। तो उसने बोली सच्ची? उसने बोला वादा है मेरा। तो वो, वो कान में बोल रहा था।
और देखो वो वीडियो का किस तरह से गले मिल रही है, किस तरह से प्यार कर रही है जब इनका अफेयर था। और वो च-, वो वीडियो में सचिन को देखो, वो सचिन को देखो और इस सचिन को देखो, कितना फर्क है। ये औरत ने दीमक की तरह इसको खा गई है, कैसे इसको मतलब हड्डी का ढांचा हो गया है ये। और वो वीडियो में कितना अच्छा दिख रहा था, मतलब कि खाते पीते घर का दिख रहा था। तो ये डायन औरतें ना इसी तरह का काम करती है, इनसे कोई भी अच्छे की उम्मीद नहीं कर सकता। ये सबके घर बर्बाद करती है, खुद का तो हस्बैंड खा गई, दूसरों के भी हस्बैंड खाने पे तुली हुई है। तो चले नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, बाय बाय।